मोदी जी वेलकम मोदी जी वेलकम दुहाद दुले बोलो भारत मता की है भारत मता की भारत मता की मोदी जीर जन्नो माठ खाट का भी एक बार जोरदार ताली हो जाना चाहिए सब मिलके जोरे हो गारो जोरे दिल से बोलिये फिर से बोलिये मोदी जी वेलकम मोदी जी वेलकम मोदी जी वेलकम अरेक्ट करोतली होबे शोबाई मिले राज्जिर जन्नों शोबाई मिले जनाशे रेक्ट जोडे करोतली हमें ये घुशना करते हुई बेहत खुशी हो रही है कि हमारे भारत के यशिश्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोधी जी हमारे बीच उपस्तित है माननिय प्रधान मंत्री जी हम समस्त तृपुरा वासियों की और से आपका मात तृपुरेश्वरी के इस पावन धर्ती पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करते हैं स्वागत करे साथ ही समस्त्र तुप्रवासियों के और से उन्हें एक स्मारत चिन्द भी भेट करे एबरे अबस्तित शकल के शागतों जानिये शागतों सम्भाशन रागबेन राज्येर मानुनी अपमुक्ष मुंत्री स्रे जिश्नु दे बर्मा महुदाए स्वाइके नमस्कार जोतोन खुरूम्खा मुंचे अबस्तित भारात बर्ष्टे जज़श्वी प्रदार मुंत्री सी नन्द भाय मोदी जी मुंचे अबस्तित आमादे राज्येर राज्योपाल सन्मानिय मुक्ष मुंत्री अइन्लाइन नो मुंत्री रा बिधाये गोन आजके एटे होती हाशिक दीन भार्ष्टे अंत्री ग्यायतो करा जाबेना कार अनेक धुहन दोर आपने बोशे आचेन सनकानेर पक्ष तेके एबंग जनकनेर पक्ष तेके आमादे राज्येर प्रिवप्रधान मुंत्री विकाश पुरूष त्री नरेंदर मुहावे मुदी जी के आमरा शागतम जानाए जनकनर पक्ष तेके एब आतो बरो जनकर समुद्रो आपना बोशे आचेन आपना देर को शागतम जानाए एब ओत्यासिक शबाते उनार हाथ धरे उनार मार्क दोर्ष ने एई तीप्र राइज्यो चलेचे चारबो चरबार आट मार्ष आजके उनी अनेक गुली प्रफलको उद बदन करवें एबांग समर्त पुरित करवें तीप्रबाशीर जन्न उनाके आमरे धन्न बाद जनाए एबां धन्न बाद जनाए प्रशाशन के जैतो भालो भावे वेवस्ता करेचे आबार उनाके शागत जानिये एबां प्राइम मिनिस्टर आबाद योजोना जे ग्यो प्रफलेश हबे उनी शटा रम्म करेचें उनार हाथ दोरी नवेंबर मासे प्राइ डेर लख्खो लाबार थीके आमरा फस्ट इंस्टोल्मेंट दियेची और आजके प्राइ डेर लख्खो बेनिविच्णीर ग्यो प्रफलेश करवेन उनार हाथ दोरी अधिक्ता उइतिहासिक मुर्थतो आप्रार शक्की इतिहासियर शक्की आजके आप्रार इतिहासियर शक्की एवंग एई बोली उनाके प्रणाम जानिये आमी अधे टुकी बोलबो, आम नादे सवाए कि आवा नमर्शकार सागोतो एवां धन्न बाद, नमर्शकार जोतो लखरूम का अधो खुन सागोतो शम्भाशोन राकलेन, मानुनी उपमुखो मुंत्री स्रे जिश्नु देपर्मा महुदाय एवारे बिनाम्रो उनुरोद राकबो राजेर मानुनी उपमुखो मुंत्री प्रोफेसर डक्तर मानिक शाह महुदायर काछे उनार मुल्लो बान बक्तो बेर आलोके आमादेर सम्रिध्ध करार जोर्ने सबाई के नमस्कार हमबाई खुलमखा आजकेर एई वईतिहासिक जे जनसमावेश त्रिपुरा सरकारेल जे एक गुच्छो प्रकल्पो एबंग जोजोना एबंग फाउंडेशन स्टोन इखने लेह हवे आमादेर सबार प्रियो आदोर्णियो प्रधान बद्धिर नरेंद्र मुद्धीजी रहाद दोरे तुशेयु पलोके एखने मंची उपस्तित आछेन आमादेर जोशोष्टी प्रधान मंची स्री नरेंद्र मुद्धीजी इखने उपस्तित आछेन आमादेर ओनारेबल गवर्नर अब त्रिपुरा स्री सोत्ते दो नारण आरिया एबंग जिनेक्टो आगे इखने बक्ति बर आकलेन आमादेर त्रिपुरा स्रकारेर उपमक्कमंत्री स्री जिस्टु देव बर्मा महदय उपस्तित भारोस स्रकारेर ओनारेबल मोस स्री मुति प्रतिमा भोमिक महदया एबंग ओनारेबल मेंबर अब पार्लेमेन येवां आमदेर प्राक्तन मुख्यमंत्री श्रिविप्लप कमार देव येवां उन्नानलो त्रिपराश्वरकारेर शमस्तो मंत्री बर्गो येवां एखाने आमार प्रियो मिडिया बंदुरा MLR, MDC जरा सदस्वरा आछेन येवां विविन्नाँ चैयार में येवां भीशेशको रेखाने उपस्ती त्रिपराश्वराश्यर समस्तो मावबो नेरा सब्रो सबै क्या आमि आमार बेख्तिगोत तोरव थेके त्रिपराश्रकारेर तोरव थेके आपना देर हार्दी गोविननद न्सुभिच्च जानाचँ आजके शत्ती य टानीदेर दिन जे मनुनिया प्रधानमंत्री नरेनर मोदीजी आजके अमधेर शमय दिये चे खेन आशार जुणनो अम्रा सबाई जानी जे उनी आमादेर जुन्नो दुहाजार आठरोते की भावे आमादेर एई सर्कार के एखने प्रतिष्टितो करेशेन सबार जाना जे अट्टा सर्कार के की भावे संत्रासेर एक सर्कार के उत्खात करे की बाते एह सरकर के खेंके प्रतिष्टित करे छेँ उनी के ऐसे चेन उना के सर्व प्रत्थम उनार आरोयय आम मिल्लो शवमाई नस्ट्र कोरे खेंए रजुन न और आ के आ मिसागटो जाना क्चे त्री28 बुरा शर्क़ पक्ख फख तैके उनि आमादेर अनिक की चुद दिये चेन सब समों देन अपनारा जानें जे हीरा मोडेलर कथा उनि बोले चेन हाईवेर कथा बोले चेन नेशनल हाईवेर आमादेर छो छोटा नेशनल हाईवेर काच चल चे आरोश हाट्टा नेशनल हाईवेर दिये चेन उनि एक्टार पर एक्टार उनी दिये जाच्छेन एर मोद्दे आपनारा जानें जे 1222 कुटी टागार जे सेंक्षन शे हाईवेड जोन उनी दिये जेन चार्टा रोपय आरो सेंक्षन करेचेन सुदुच ताइनों आपनारा जानें जे आमादेर इंटरनेट इता भरत बोष्षन मोद्दे थार्ड इंटरनेट गेटवे एमाँ स्ट्रोंगेस्ट गेटवे जाके आम्रा शे व्यवहार करे आमादेर जुबग जुभी तेरा शे व्यववेकास कोच्छेन एबां शेटेके डिजिरेल त्रिपुरा इसाबे एबां डिजिटेल इंडिया इसाबेस्टार व्यवहार कोच्छेन अपना जानें जे रेलोए आम्रा कुनुदीन भावी नी एखाने रेलोए एखाने गुटी-गुटी पाये मिटार गेजेर रेलोए छिलो शे धर्म्नागर रेल स्टेशन जे खानते के आफ़त्यास त्य आखन आगर्त ला होए दर्म्नागर सेस्प्रांते परजन तो अमादे रेलोए चल छे प्राइ दस्ट्रास आमादेर एक्स्प्रेस ट्रेइन आखन आगर्त ला थे के बिविन्नौ प्रदिशे जाच्छे सुधु ताइन है आमादेर रागर्तला रेल्वे स्ट्रेशन येखन नुतून ढंगे येवं खुबी सुन्दर भावे शेही रेल्वे येखने तोईरी होच्छे एखने अल्लडी आमादेर एस्केलेटर अला गेगे चे डेमा ट्रेइन चल्चे चार्टा अपनारा अरेक्ट अपनारा जानें उनार जे मार्त दर्शने जे सरकार आजके आमादेर केंद्रियो सरकारेर जे सब बेनिविश्यारी स्कीम एभंग थ्रिपुरार सरकारेर जे बेनिविश्यारी स्कीम उनार मार्त दर्शने आमरा चलाची उनार जन्मदीने आमरा सतरी सेप्टेमबर आमरा प्रति घरे सुषासन शे अभिजान अम्रा चाले इची तीन मासेट जुन्न आई प्रकल्प आम्रा सुरू करे चिलाम किन्तु द्याकलाम जेहितु बुदुर्गाबुजा चिलो काली बुजा चिलो दुर्जुक्पुन्ना अभर कारोने कि आवरे चाले इच्टेंट करे, 25 डिसेम्बर काल्लाम 25 डिसेम्बर आर प्रोती गरे सुषासोने रठ अच्छे जे केंद्री प्रकल्प एभाउं आम अमधेर त्रीपराश स्वर्कार रे प्रकल्प गुलु शेय गुलु जनों सेस्पुर्चंत सब मानुष्यर काचे पोचाए सेस्परन्तेर मानुष्के पोचाय है से दिशाए हम रख कोची बिविन्नो मेला अबंग बिविन्नो जेस्प जागाय मतर इसे एंघन आमरा जीपी स्थरे भीसी लेवले अम्रा SDM लेवले विविन्नो दिस्टिक लेवले शे कास्ट्राम रख कोरे जाच्छी मानूर्ष जेखाने विविन्नो जेशब बेनिफिशयरी विशयकुलु जानतो ना सेगुलु तादेर गोचो रहांची जेखाने यह स्टी सार्टिफिकेटर प्रवेज़न विखाने यह स्टी सार्टिफिकेट दीच्ची ओविशी सार्टिफिकेट दरकार सेगन आमरा दीच्ची जेखाने मेरी सार्टिफिकेट दरकार इमीरेटली दीच्ची विविन्नो एसेजी ग्रूपे जारा विविन्नो भावे अपनार जाने आमादेर बोनेरा आजके विविन्नो जे सब एसेची ग्रूप चिलो नॉय गून, दोस गून, एबं एगारो गून पर जन्तो भेरेगा चे तो सब जागाई आमरा प्रधान मंत्री नरेद्र मंति जिर महार्ज दोस्टने आमरा सब काच कोरे जाच चि एबंग आमि आर वेसिकी चुब बोलबो ना अब भारत के यशश्मी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के करकमलों से विभिन पर योजनाओं का उठ्गाटन और श्रीला नियास किया जाएगा सर प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन के अंतरगत 1,51,019 तथा प्रधान मंत्री आवास योजना शेहरी के अंतरगत 54,526 हिद्राहियों के ग्रह प्रवेश्का शुभारम होगा और इन परियोजना उपर आज का दिन सिर्फ ग्रह पवेश्टा नहीं है बल्कि गर में खुश्या, गर में नए संकल्प, नए सपने, नया उमंग, नया भाग्य उसमें प्रवेश्का भी है यह हमारी सरकार का सवभाग्य है कि बीते आठ वर्षों में वो पी-एम आवाश योजना के तहट साड़े तीन करोड गरीब परिवारों की जिन्दिकी का सबसे बड़ा सपना पूरा कर पाईगी है हमारी सरकार गरीबों को समर्पित है, गरीबों की है इसलिए गरीब की इच्छा, उसके मन, उसकी जरुतों को सबसे जादा समझती है सबी परिवारों को आवास प्रदान करने का माननिय प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की संकल्प से त्रिपुरा राज्य में कच्छे घर की परिभाशा में संशोदन हुआ इसके परिडाम सुरूप राज्य के लिए वित्ती अवश दो हजार एकिस बाइस के उप्रांद पी एम एवाय जी के तहट सरवादिक दो लाख अठाईस हजार घरों का आवंटिन हो सका राज्य की जन हितैशी सरकार ने कई वर्षों से आवाज सिवंचित परिवारों को रेकॉर्ड समय में पक्के मकान उपलब्द कराने के संकल्प को साकार किया इस मिशन मोड द्रिष्टिकोन ने राज्य के आवाज पूरा करने की दैनिक दर को मात्र पाँच घर से बढ़ा कर लगबग साथ सो घर तक पहुचाया है विविन्न योजनाओ की कन्वर्जन से लाबार्तियों को बिजली, पानी, शोचाले, लपीजी कनेक्शन जैसी सुविधाओं से भी लाभान्वित किया जा रहा है राज्य के इस अभूत पूर्व प्रदर्शन का श्रेह जाता है माननिय प्रधान मंत्री जी और माननिय मुख्य मंत्री जी के नित्रित्व में केंद्र और राज्य सरकार के द्वारा योजनाबद, क्रियान वयन और सतत निगरानी को और ग्रामीन विकास विभाग और जिल्ला प्रशासन के द्वारा फ्री हल्प लाइन, सीपी ग्राम्स आदी के माध्यम से राप्त समस्त शिकायतों के निवारण को प्रधान मंत्री आवास यूजनाथ शेहरी भारत सरकार की एक यूजना है इसके तहट शहरीक शेत्रों में इफायतिक घर निर्मान का सपना साखाय हुआ और ये कार संतोज जनक रूप से आगे बढ़ रहा है 54,526 घरों का निर्मान पूरा हो चुका है प्रद्यक मकान के निर्मान के लिए 2,71,000 रुपए निर्धारित है सब के लिए घर के फैसले को लागू करने के लिए भारत सरकार द्वारा राजे की बार बार प्रशंसा की गई है त्रिपुरा सरकार हर बेघर व्यक्ति को आवास उपलब्द कराने के लक्ष को पूरा करने में लगातार महतोपून भूमिका निभार रही है शेहरी विकास मंत्राले भारत सरकार के अनुसार बेस्ट पफॉर्मिंग स्टेट अंडर कैटेगरी टू में तृपुरा को सर्वश्रेश्ट प्रदर्शन करने वाले राज्य के रूप में माननी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी के हाथों कुझरात के राजकोट में आयोजित एक समारों में पुरसकार मिला सभी के लिए घर बनाने का सपना अब एक सपष्ट हकीकत है और राज्य और केंद्र सरकार की सम्युक्त पहल से तृपुरा को नई उचाईयों तक पहुँचाने के लिए सामर्थिवान बनाने और निरंतर आशीरवाद के लिए माननिय प्रधान मंत्री जी के प्रती हम सब अपना आभार व्यक्त करते हैं माननिय प्रधान मंत्री जी का बहुत बहुत आभार अब आनन्द नगर में स्थेट इंस्टिटूट ऑफ होटल मैनेजमेंट का उडगाटन किया जाएगा। मैं माननिये प्रधान मंत्री जी से पुना निवेदन करती हूँ। रिमोट का बटन दबाकर इस पर योजना का उडगाटन करे। अशंख धन्द बाद माननियो प्रधान मंत्री महुदय के। इवाड आजीम हाश्पाताल स्थीतो आगरतला गॉब्मेंट डेन्टाल कॉलेजेर शुभूद बुधन होबे। बिनाम्र अनुरूद रागबू भारोतेर जोशुव शिप्रोधान मंत्री स्थी नरेंद्र मोटीजी महुदय निकॉट रिमोटेर बोताम टिपे आगरतला गॉब्मेंट डेन्टाल कॉलेजेर शुभूद बोधन कुर्बार छोड़ने। बहुत बहुत आभार अब अगरतला बाइपास खरपूर से आमतली एनेच आर्ट का चौरी करिन के कारे का उठगाटन एवन प्रधान मंत्री सरक यूचना तीन के तहत 232 किलोमेटर लंबाई की 32 सडकों का और कुल 542 किलोमेटर की 112 सरक परियोचना की शिलान्यास रखी जाएगी साथ ही इन परियोचना पर एक लगू फिल्म भी दिखाई जाएगी मैं माने निये प्रधान मंत्री जी से इसका शिलान्यास रखने का अनुगरा करती हूँ मैंने त्रिपुरा के लोगों को हीरा का अस्वाशन दिया था हीरा एट आई आर एट से हाइवेश आई से इंटरनेट वेश आर से रेलवेश और एट से एरवेश प्रधन मंत्री श्री नरेंद्र मूदी जी की लोकीस्ट पॉलिसी ने आज अन्य उत्तरपूर्वी राजियों के साथ साथ त्रिपुरा को भी कनेक्टिविटी की क्षेत्र में बहुत बहतर बना दिया है त्रिपुरा में हर प्रकार के मौसम के अनुरूप सरकों की कुल लंबाई 13,974 किलोमेटर है जिसमें से नैशनल हाईवे 889 किलोमेटर, स्टेट हाईवे 1057 किलोमेटर, शेहरी सरक 1048 किलोमेटर, प्रमुक जिला सरके 172 किलोमेटर, अन्या जिला सरक 483 किलोमेटर और ग्रामिन सरके 10,325 किलोमेटर है फिलहाल त्रपुरा में 291 किलोमेटर का नाशनल हाईवे निर्मान आधीन है राश्ट्रिय राजमार्ग NH8 की खैरपूर आंतली बाइपास रोड अगरतला की पूरवी भाग में स्थित है और ये दक्षिंद्रपुरा को उत्तर त्रपुरा से जोगती है पर उसी शहरों के बीच बेहतरीन कनेक्टिविटी के साथ ये सड़क तेज और सुरक्षित याताया प्रदान करेगी आगरतला शहर में प्रवेश किये बिना सभी प्रकार के माल एवं यातरी परिवान को ट्राफिक कंजेशन से बचा कर डाइवर्ट करने की उद्देश समय में पूरी की गई है और मानेनिय प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मूदी जी द्वारा आज राश्ट्र को समर्पित किया जा रहा है PMGSY-1 के अंतरगत हर प्रकार के मौसम के अनुरूप 4566 किलोमेटर की सड़क का निर्मान किया गया है जिससे अब तक रोट कनेक्टिविटी से वंचित 1958 रहाईशी क्षेत्रों को सड़कों से जोरा गया है PMGSY-2 के अंतरगत त्रिपुरा ने 217 किलोमेटर लंबाई की सड़क का उन्नैन किया जिससे 199 बसावट लाभानवित हुए PMGSY-3 के अंतरगत भारत सड़कार ने 232 किलोमेटर लंबाई की 32 सड़कों को जुलाई 2022 में मन्जूरी दी जिसकी स्वीकृत लागत 214 करोड रुपे है ये 23 सड़क राज्य के कुल 6 जिलों से गुजरती है जिससे 1,90,700 आबादी वाले 437 अलग-अलग ग्रामिन विस्तार को लाब देती है और ये सड़के 12 ग्रामिन क्रिशी हाट, 56 मंडी, 92 शिक्षर संस्थान, 22 चिकित सालय, 225 परिवहन सुविधाय और प्रशासनिक मोख्यालय तक पहुचने तक का जरिया देती है राज्यो सरकार की अगले प्राथमिकता है स्टेट हाइवे और जिला सरकों की सुधार और मजबूती ताकि ग्रामिन निवास थानों को नैशनल हाइवे के साथ जोड़ा जा सके पित्यवर्ष 2022 तेज के दोरान 542 किलोमेटर की कुल लंबाई वाले 112 रोड प्रोजेक्ट को स्विक्रिती प्रदान की गई जिसकी कुल परियोजना लागत 485 करूर रुपय है सरकों की मस्बूती और सुधार जीवी का सुधारने में परिवान को सक्षम करने एवं बुन्यादी धाचे की तेज विकास में एक महत्वपून भूमी का निभाती है इससे क्रेशी विविदी करन की ओर बढ़ पाएंगे जिसे राज्यो की ग्रामिन और आर्थेक विकास को बढ़ावा मिलेगा माननिय प्रधान मंत्री जी की मार्ग दर्शन और नेत्रित्व में और माननिय मुख्य मंत्री जी की प्रयास से त्रिपुरा निरंतर विकास के पत पर अग्रासर है बहुत बहुत आभार माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी आज समस्त्य त्रुप्रावासिय आपको इस मंच से सुनने के लिए आतर है मैं आपसे विनम्र अनुरोद करती हूँ कि आप अपने बहुमुल्य वचनों से उपस्तित सभी को प्रेरित एवं अनुग्रहित करें भारत माता की भारत माता की कारकम्य उपस्तित त्रिपुरा के राजपाल श्री सत्यदेव नारायन आर्यजी यहां के लोकपियम मुख मंत्री श्री मानिक साहा जी केंद्रियम मंत्रि मंडल में मेरी सहयोगी प्रतिमा भॉमिक जी त्रिपुरा विधान सभाग अध्यक्ष श्री रतन चक्रवर्ती जी उपम्वक्य मंत्री स्री जिष्णुदेव वर्मा जी मेरे मित्र सांसाथ स्री विपलव देव जी त्रिपुरा सरकार के सभी सम्मानिज मंत्रिगार और मेरे प्यारे त्रिपुरा व्यास्यों नोवश्कार खुलूमका माता त्रिपुरा सुन्द्रीर पुन्यो भुमिते ऐसे आमी निजे के भन्यो मोने करची माता त्रिपुरा सुन्द्रीर एई पुन्यो भुमिके आमार प्रणाम जनाई सबसे पहले तो मैं आप सब की सर जुका करके माफी मांगता हूँ क्योंकि मुझे करीब दो घंटे आने में देर हो गई मैं मिघाले में था महां समय जरा जादा गया और मुझे बताया गया कि कुछ लोग तो ग्यारा बारा बजे से बैटे हैं आप लोगों ने जो कस्ट उठाया और इतने आशिरवाद देने के लिए रुके रहे मैं आपका जितना अभार व्यक्त करो इतना कम है मैं सबसे पहले त्रिप्रा के लोगों का अभिरंदन करता हूं कि आप सबके प्रयास से यहां स्वच्चता से जुड़ा बहुत बड़ा अभियान आपने चलाया है बीते पांच बर्सों में आपने स्वच्चता को जन अंदोलन बनाया है इसी का परणाम है कि इस बार त्रिप्रा छोटे राज्यों में देश का सबसे स्वच्च राज्य बनकर उबरा है साथियों मा त्रिप्रा सुंद्री के आशिरिवात से त्रिप्रा की विकास यात्रा को आज नई बुलंदी मिल रही है कनेक्टिविटी, स्कील डेवलप्मेंट और गरीबों के घर से जुड़ी सभी योजनाओं के लिए आप सभी को बहुत बहुत बदाई आज त्रिप्रा को अपना पहला डेंटल कॉलेज मिला है इससे त्रिप्रा के युवाओं को यहीं पर डॉक्तर बनने का आउसर मिलेगा आज त्रिप्रा के दो लाग से अधिक गरीब परिवार अपने घर में नए पक्के घर में गरह प्रवेश कर रहे हैं इन में से अधिक तर घरों की मालकें हमारी माताए बहने हैं और आप सबको पता हैं ये एक एक घर लाखों रुपियों का बना है बहुत सी बैने ऐसी हैं जिनके नाम पर पहली बार कोई संपति दर्ज हुई है लाखों रुपियों के मकान की मालकें मैं इन सभी बहनों को आज त्रिपुरा की धर्ती से अगर तला की धर्ती से मेरे त्रिपुरा की माताओ बेनों को लखपती बनने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ गरीबों के घर बनाने में त्रिपुरा देश के अगरणी राज्यों में है मानिक जी और उनकी टीम बहुत प्रसंशनिय काम कर रही है और हम तो जानते हैं हमार यहाँ तो कोई राथ को एक आश्रही भी देता है तो भी जिंदगी भर आशिरवाद मिलते हैं यहाँ तो हरे को सरपरपकी छत मिली है इसलिए त्रिपुरा का भर पूर आशिरवाद हम सब को मिल रहा है और मैं एरपोर्ट से यहां आया थोड़ी देर इसलिए भी उजादा हो गई पूरे रास्ते पर एरपोर्ट कितना दूर है वो आप जानते हैं रास्ते भर दोनों तरफ जिस प्रकार से जन सलाव उम्टा था लोग बारी मात्रा में आकर क्या अशिरवात दे रहे से जितने लोग यहां है शायद उससे दसगुना से ज़्यादा लोग रोड पर आशिरवात देने के लिए आये थे मैं उनको भी प्रणाम करता हूँ जैसा मैंने पहले करा मैं इससे पहले मेगाले में नौर्थ इस्टन काउंसिल की गोल्डन जुबिली उसकी मिटिंग में था इस बैटरक में हमने आने वाले वर्षों में त्रिपुरा सही नौर्थ इसके विकास से जुड़े रोड मेप पर चर्चा की मैंने वहाँ अस्ट लक्ष्मी यानि नौर्थ इसके आठ राज्यों के विकास के लिए अस्ट आधार आठ बिंदूं की चर्चा की त्रिपुरा में तो डबल इंजिन सरकार है ऐसे में विकास का ए रोड में यहां तेजी से मैदान में उतर रहा है इसमें और अधिक गति आए कि प्रयास हम कर रहे हैं साथियों डबल इंजिन सरकार मनने से पहले तक सरफ दो बार त्रिपुरा की नौर्थ इसकी चर्चा होती थी एक जब चुना होते थे तब चर्चा होती थी और दूसरा जब हिंसा की गटना होती थी तब चर्चा होती थी अब बक्त बदल चुका है आज त्रिपुरा की चर्चा स्वच्छता के लिए हो रही है इंफ्रास्ट्रक्टर के विकास के लिए हो रही है गरीबों को लाखों गर मिल रहे हैं इसकी चर्चा हो रही है त्रिपुरा के कनेक्टिविटी से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्टर के लिए केंद्र सरकार हजारो करोड रुपिये दे रही है और यहां की सरकार उसे तेजी से जमीन पर उतार करके साकार कर रही है आज देखिए त्रिपुरा में नेशनल हाईवे का कितना विस्तार हो चुका है पिछले पांच बर्षों में कितने नए गाउं सडकों से जुड़े हैं आज त्रिपुरा के हर गाउं को सडकों से जोडने का काम तेजी से चल रहा है आज भी जिन जड़कों का सलान्यास हुआ है उससे त्रिपुरा का सडक नेटवर्ग और ससक्त होने वाला है अगर तला बाइपास से राजधानी में ट्राफिक की व्यवस्ता और बहतर होगी जीवन आसान होगा साथियों अब तो त्रिपुरा के जरिये नौर्थ एस्ट इंटरनेशनल ट्रेड का भी एक गेटवे बन रहा है अगर तला अखावरा रेल्वे लाइन से व्यापार का नया रास्ता खुलेगा इसी तरह भारत, थाइलेंड, म्यानमार, हाइवे जैसे रोड इंप्रास्टर्टर के जरिये नौर्थ एस्ट दूसरे देशों के साथ सम्मंदों का द्वार भी बन रहा है अगर तला में महराजा बीर विक्रम एरपोर्ट पर भी इंटरनेशनल टरन्मिनल बनने से देश विदेश के लिए कनेक्टिविटी आसान हुई है इससे तरिपुरा नौर्थ एस्ट लिए महत्वपूर्ण लॉजिस्टिक्स हब के रुप में विक्सित हो रहा है तरिपुरा में इंटरनेट पहुँचाने के लिए जो परिश्टरम हमने किया है उसका राब आज लोगों को मिल रहा है विशेश कर मेरे नवजवानों को मिल रहा है डबल इंजिन सरकार मनने के बाद तरिपुरा की अनेक पंचायतों तक आप्टिकल फाइबर पहुचा है साथियों भाजपा की डबल इंजिन सरकार सिर्फ फिजिकल और डिजिटल इंफ्रासेक्टर भी नहीं बलकि सोशल इंफ्रासेक्टर भी भी बल दे रही है आज भाजपा सरकार की बहुत बड़ी प्राफिक्ता ये है कि इलाज घर के नदीक हो, सस्ता हो, सबकी पहुच में हो इसमें आविश्मान भारत योजणा बहुत काम आ रही है आविश्मान भारत योजणा के तहट नौर्थ इसके गावों में साथ हजार चे अधिक हेल्थ एन्वेल्नेस सेंटर स्विक्रुत हो चुके है इसमें से लगबग एक हजार सेंटर यहीं त्रिपुरा में बनाए जा रहे हैं इन सेंटर्स में हजारों मरीजों की कैंसर, डायबिटीज जैसी अनेक गंबीर बिमारियों के लिए स्क्रिनी हो चुकी है इसी प्रकार आईश्मान भारत पी-म जै योजना के तहट त्रिपुरा के हजारों गरीबों को पांच लाख उर्पिय तक के मुप्त इलाज की सुविदा मिली है साथियों, तॉयलेट हो, बिजली हो, गैस कनेक्शन हो, इन पर पहली बार इतना व्यापक काम हुआ है अब तो गैस ग्रीड भी बड़ा है, त्रिपुरा के घरों में पाइप से सस्ती गैस आए, इसके लिए डबल इंजिन सरकार तेजी से काम कर रही है हर गर पाइप से पानी पहुचाने के लिए भी डबल इंजिन सरकार डबल स्पीड से काम कर रही है स्रिप तीन वर्षों में ही त्रिपुरा के चार लाख नए परिवारों को पाइप से पानी की सुभीदा से जोड़ा गया है 2017 से पहले त्रिपुरा में गरीबों के हक के राशन में भी लूट होती थी आज डबल इंजिन सरकार हर गरीब तक उसके हिस्से का राशन भी पहुचा रही है और भीते तीन वर्सों से मुप्त राशन भी उपलब्द करा रही है साथियों ऐसी सभी योजनाओं की सबसे बड़ी लाभार्थी हमारी माताएं बहने हैं त्रिपुरा की एक लाग से अधिक गर्बवती माताओं को प्रदान मंत्री मात्रू बंदना योजना का भी लाभ बिला है इसके तहट हर माता के बैंक खाते में पोशक आहार के लिए हजारों रुपिये सीधे जमा किये गए है आज अधिक से अधिक डिलिवरी अस्पतालों में हो रही है जिससे माँ और बच्चे दोनों का जीवन बच रहा है त्रिपुरा में बहनों बेटियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए जिस प्रकार यहां सरकार कदम उठा रही है वो भी बहुत प्रसौंचनिया है मुझे बताया गया है कि महिलाओं के रोजगार के लिए सेक्डो करोड रुपिय का विशेश पैकेज सरकार ने दिया है डबल इंजिन सरकार के आने से त्रिपुरा में महिला सेल्फ एल्प्स ग्रूप की संख्या में नव गुना वृत्ति हुई है भाई और बेनों दसकों तक त्रिपुरा में ऐसे दलों ने सासन किया है जिनकी विचारदारा महत्वक हो चुकी है और जो अवसरवाद की राजनीती करते हैं जुनोंने त्रिपुरा को विकास से बंचित रखा त्रिपुरा के पास भी जो संसाधन थे उनका अपने स्वार्थ के लिए उप्योग किया इस सबसे ज़ादा नुकसान गरीब को हुआ युवाओं को हुआ किसानों को हुआ और मेरी माताओं बहनों को हुआ इस प्रकार की विचारदारा इस प्रकार की मानसिक्ता से जनता का लाप नहीं हो सकता ये केवल negativity फ्यलाना जानते है इनके पास कोई positive agenda नहीं है ये double engine सरकार ही है जिसके पास संकल्प भी है और सिद्धी के लिए सकारात्मग रास्ता भी है जब कि निराशा फ्यलाने वाले लोग reverse gear में चलते हैं जब त्रिप्युरा में accelerator की जरूरत है साथियों सत्ता भाव की इस राजनीती ने हमारे जनजातिय समाज का बहुत बड़ा नुक्सान किया आदिवासी समाज को जनजातिय क्षेत्रों को विकांच से दूर रखा गया भाजपा ने इस राजनीती को बदला है यही कारण है कि आज भाजपा आदिवासी समाज की पहली पसंद है अब यह भी गुजरात में चुना हुए है गुजरात में भाजपा को 27 साल बाद भी प्रतन जीत मिली है उसमें जनजातिय समाज का बहुत बड़ा योगदान है आदिवासीयों के लिए आरक्षित 27 सीटों में से 24 सीटे बीजेपी ने जीती है साथियों अटल जी की सरकार ने सबसे पहले आदिवासीयों के लिए अलग मंत्रान है अलग बजेट की व्यवस्ता की जबसे आपने दिल्ली में हमें अवसर दिया है तब से जनजातिय समुदाई से जुड़े हर मुद्दे को हमने प्रात्पिक्ता दी है जनजातिय समुदाई के लिए जो बजेट 21,000 करोड रुपिय था वो आज 88,000 करोड रुपिय है इसी प्रकार आदिवासी छात्र छात्राओं के छात्र बुर्ति भी दो गुने से अधिक की गई है इसका अलब त्रिपुरा के जनजातिय समाज को भी हुआ है 2014 से पहले जहां आदिवासी छेत्रों में 100 से कम एकलबे मोडल स्कूल थे वहीं आज ये संख्या 500 से अधिक पहुँच रही है त्रिपुरा के लिए भी विश्य अधिक ऐसे स्कूल स्विक्रत हुए है पहले की सरकारे श्रिप 8-10 वन उत्पादों पर ही MSP देती थी भाजपा सरकार 90-91 उत्पजों पर MSP दे रही है आज आदिवासी छेत्रों में 50,000 से अधिक बंदन केंद्र है जिन से लगबग 9,000,000 आदिवासीों को रोजगार मिल ला है इस मैंसे अधिक तर हमारी बहने है ये भाजपा की ही सरकार है जिसने बांस के उप्योग को व्यापार को जन जातिये समाज के लिए सुलब बनाया साथियों ये भाजपा सरकार है जिसने पहली बार जन जातिये गवरव दिवस को महत्वब समझा है पंदरा नवेंबर को भगवान बिर्शाम मुंडा के जन्म दिवस को जन जातिये गवरव दिवस के रुपें देश भर में बनाने की शुरुवात भाजपा सरकार ने की देश की आज़ादी में जन जातिये समझाय के योगदान को भी आज़ देश दुनिया तक पहुंचाया जा रहा है आज देश भर में दस ट्राइबल फ्रीडम फाइटर मुजियम बनाए जा रहे हैं यहां त्रिपुरार में भी हाल में ही राष्टपती स्रीमती द्रोपदी मुर्मुजी ने महराजा बिरेंद्र किशोर मानिक्य संग्रहाल और संस्कृति केंद्र की आधार सिला रखी है त्रिपुरा सरकार भी जन जातिये योगदान और संस्कृति के प्रतार प्रसार के लिए निरंतर प्रयास कर रही है त्रिपुरा की जन जातिय कला संस्कृति को आगे बढ़ारे वाली वुभुतियों को पत्म सम्मान देने का सोभग्य भी भाजपा सरकार को ही मिला है ऐसी अनेक प्रयासों का परणाम है कि त्रिपुरा सहीद पुरे देश में जन जातिय समदाय का विश्वास भाजपा पर सबसे अधीक है भाई और मैंनों डेबल इंजीन सरकार का प्रयास है कि त्रिपुरा के छोटे किसानों छोटे उद्यमियों उनको सबसे बहतर अवसर मिले यहां का लोकल कैसे ग्लोबल बने इसके लिए प्रयास किये जा रहे हैं आज त्रिपुरा का पाइनेपल विदेशों तक पहुंच रहा है यही नहीं सेंकडो मैट्रिक टान अन्यफल सब्जियां भी आज मंगलादेश जर्मनी दुबई के लिए यहां से एक्षपॉर्ट हुए है इसे किसानों को उपचका अधिक दाम मिल पा रहा है त्रिपुरा के लाखो किसानों को पी एम किसान सम्मान निदी से भी अभी तक पांसो करोड रुपे से अधिक मिल चुके हैं आज जिस प्रकार त्रिपुरा में भाजपा सरकार अगर भूड इंडिस्ट्री को बल दे रही है उसके सार्थक प्रणाम आने वाले कुछ सालों में आएंगे इससे त्रिपुरा की युवाओं को नए आउसर मिलेंगे कमाई का नाया माध्यम मिलेगा साथ क्यों सबसे बड़ी बात यह है कि त्रिपुरा अब शान्ती और विकास के रास्ते पर चल पड़ा है अब त्रिपुरा में विकास का डबल एंजीन परणाम दे रहा है मुझे त्रिपुरा की जनता के सामर्थ पर पूरा बरोसा है विकास की गति को हम और तेज करेंगे इसी विश्वास के साथ आज त्रिपुरा के उजवल भविश्चे के लिए जिन योजनाओं का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है मैं फिर से एक बार त्रिपुरा वास्यों को सुपकामनाई देता हूँ बधाई देता हूँ और आने वाले काल काल में त्रिपुरा नई उचाईयों को प्राप्त करें इसी अपेक्षागेजार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की भारत माता की हालो अशूंख धन्यवाद ए बंगांतुरी क्रितक गदाग आपुन कोछी भारतेर मानुनियों प्रुधान मुंत्री सुध्यों स्री नरेंद्रों मुंतिची महुदय के उनार मुल्लोबान बोक्तों बेर मुंत्तों दिये आमादेर सम्रित्व कोर्भाट जोडने अने कनेक धन्यवाद शे शौंगे मंचे जारा रुएचेन मानुनियों अति थिरा आपना दे प्रुध्यके अने कनेक धन्यवाद शेशोंगे, धोनुबाद जाना छी, आम देर ए माठे जाना आपना देर मुर्लूबान उपुस्तितीर मुधुदी आयो जोन के नोंदीतों कोरेचेन, शबाई के धोनुबाद, ए धोनुबाद जाने आजके ए ओनुष्ठान, ए खाने शेशोच्छे, नमुश्कार सीधा प्रसारण आप अगरतला से देख रहे थे, प्रधान मंटरी नरिंद्र मुधी ने वहाँ पर 4,350 करोड रुपे से जादा की परियोजनाओं का उदघाटन और शिलान न्यास किया, अपने आपने प्रधान मंटरी ने कहा कि डाबल इंजन सरकार है, उसके पास